नमस्कार, TRAINS AND TRAVEL में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के वीडियो में एक झलक डालीगंज जंक्शन की हम देखेंगे, साथ ही साथ बात करेंगे डबल डेकर ट्रेन के ऊपर भी कि क्या अब वर्ष 2022 आ गया है। और दो महीने पूर्व आपको याद होगा जब हमने एक वीडियो किया था, डबल डेकर के चार कोचेस यहाँ पर डालीगंज जंक्शन पहली बार जब आए थे रकाबगंज के पुल के नीचे से निकल करके, तो एक उम्मीद बंधी थी कि शायद अब इनका सीतापुर वाले रेलखंड पर ट्रायल हो और जनता को इस डबल डेकर ट्रेन का तोहफ़ा मिल जाए। लेकिन पिछला वर्ष ऐसे ही बीत गया 2021, और ये ट्रेन के जो चार डिब्बे यहाँ फ़िलहाल आए थे डालीगंज जंक्शन पर, इनको लूप लाइन पर, जहाँ पर प्लेटफॉर्म नंबर अब चार हो जाएगा, जो पुराना हमारा डालीगंज की जहाँ एंट्री हुआ करती थी उस तरफ की लूप लाइन पर इनको खड़ा कर दिया गया है। फ़िलहाल वर्तमान में ये डिब्बे जो हैं लूप लाइन पर डबल डेकर के खड़े हुए हैं और इंतज़ार कर रहे हैं कि इनको कब चलाया जाएगा आनंद विहार के लिए या जयपुर तक अगर विस्तार होना है तो उसके बारे में अभी कोई फ़िलहाल नोटिफिकेशन नहीं आया है। लेकिन हाँ, हमारे जीएम साहब जो एनईआर के थे, वी के त्रिपाठी जी, उनके नए साल में पदभार उन्होंने संभाल लिया है chairman and CEO railway board का। तो अब एक उम्मीद बंध रही है कि चूँकि वो एनईआर से गए हैं, हमारी ही जोन से, और महाप्रबंधक रहे, तो एनईआर के जो मसले हैं, जो ज़रूरतें हैं और जो परेशानियां हैं यहाँ के लोगों की, उनको वो भली भांति समझते हैं। कई सारे प्रपोजल्स उन्होंने बतौर जीएम रेलवे बोर्ड को भेजे होंगे और अब चूँकि वो स्वयं रेलवे बोर्ड के ही अध्यक्ष हो गए हैं, चेयरमैन, तो उम्मीद की जा रही है कि जो फाइल्स गोरखपुर हेडक्वार्टर से, मुख्यालय से गई होंगी रेलवे बोर्ड, उस पर वो अपनी मोहर, अपनी स्वीकृति, अपनी सील जल्द से जल्द लगाएंगे। और इस साल 2022 में जैसा मीडिया में भी आ रहा है कि डबल डेकर ट्रेन की शुरुआत हो सकती है, तो उम्मीद की जा रही है कि जो डबल डेकर ट्रेन के डिब्बे यहाँ पर डालीगंज जंक्शन पर कुछ खड़े हैं, बाकी के वॉशिंग पिट लाइन जो है चारबाग की, हमारे लखनऊ जंक्शन की, कुछ वहाँ पर खड़े होंगे, तो इनको मिला करके पूरा एक रेलगाड़ी के तौर पर अब चलाया जाना चाहिए। क्योंकि जो यहाँ पर कोचेस खड़े हैं डालीगंज जंक्शन पर, ये खड़े खड़े जंक हो जाएंगे नहीं तो। और लोग भी यहाँ पर कोई थूक रहा है इन पर, कोई स्क्रैचेस बना रहा है। तो जो डिब्बे हैं ये ये आप देख सकते हैं। अब हम नए प्लेटफॉर्म पर आ गए हैं, जिधर निर्माण जो है नए प्लेटफॉर्म का किया गया है, उसको एक्सटेंड किया गया है। जो पुराना प्लेटफॉर्म था डालीगंज जंक्शन का, ये आप देख सकते हैं। एक छोटा सा नज़ारा हम आपको दिखा रहे हैं। देखिए विंडोज़ वगैरह कितनी गंदी हो रही हैं और चूँकि रख रखाव का अभाव है, यहाँ पर आकर के इनको पार्क कर दिया गया है। तो लोग यहाँ पर कोई गुटखा खा के थूक रहा है इन डिब्बों के ऊपर, कोई स्क्रैचेस पेंटिंग बना रहा है, कोई कुछ कर रहा है, तो ये डिब्बे ख़राब हो रहे हैं। सामने आप देख सकते हैं डालीगंज जंक्शन का जो फुट ओवर ब्रिज भी बनाया जाना है, उसका भी कार्य फ़िलहाल अभी रुका हुआ है। जितना कार्य हुआ है उसको हम आपको भी नज़दीक से दिखाने की कोशिश करते हैं। ये प्लेटफॉर्म्स विस्तार हो गया है और पैदल पुल यहाँ से जो हमारा डालीगंज जंक्शन की सेकंड एंट्री बनी है नई वाली, उधर जो प्लेटफॉर्म्स हैं उन पर ये पैदल पुल पहुँचाया जाएगा। पीछे यहाँ पर अभी बाउंड्री बनाई जाएगी और पेयजल व्यवस्था वगैरह आप देख रहे हैं सब यहाँ पर की जा रही है। जो प्लेटफॉर्म यहाँ पर आता था वो आगे की तरफ वहाँ तक केवल जहाँ पर ये पैदल पुल जहाँ से चढ़ाया जाएगा वहाँ तक छोटा प्लेटफॉर्म हुआ करता था, जिसको एक्सटेंड किया गया है निराला नगर की तरफ। डालीगंज जंक्शन की जो लेवल क्रॉसिंग है उस साइड में इसको बढ़ाया गया है, इसकी लंबाई को बढ़ाया गया है प्लेटफॉर्म की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ एलएचबी के कोचेस दीन दयालु वाले सेकंड सेटिंग के और वो भी खड़े हुए हैं। और उम्मीद की जा रही है कि अब सेकंड सेटिंग के अगर और इस प्रकार के एलएचबी कोचेस आते हैं तो उनको फिर आगे अब पूरनपुर शाहगढ़ का हमारा सेक्शन खुल जाएगा। सीआरएस इंस्पेक्शन हो चुका है और विस्तार रेलगाड़ियों को दिया जाएगा। तो और रेलगाड़ियों की भी ज़रूरत महसूस की जा रही है लखीमपुर मैलानी रेलखंड पर। तो जब रेलगाड़ियों को विस्तार दे दिया जाएगा तो अब एलएचबी कोचेस आ रही हैं तो उनसे ही सेकंड सिटिंग के जो कोचेज़ हैं मिला करके बना करके ट्रेन अब चलानी चाहिए एलएचबी से मैलानी रेलखंड पर। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो पैदल पुल तैयार किया जा रहा है उसकी क्या फ़िलहाल ताज़ा स्थिति। यहाँ पर कुछ जंगली पेड़ भी उगाए हैं और आप देख सकते हैं किस प्रकार से यहाँ पर एक रैंप आपको पूरी दिख रही होगी जिसमें सरिया नीचे बिछा ली गई है। अभी इसमें कंक्रीट वगैरह भरा जाएगा और ऊपर आप देख सकते हैं छत के लिए बेसिक स्ट्रक्चर यहाँ पर तैयार कर लिया गया है। अभी छत वगैरह लगनी बाकी है। फिर आगे पैदल पुल के जो गर्डर्स हैं उनको अभी रखा जाना बाकी है ट्रैक के ऊपर से जो जाएंगे और दूसरे प्लेटफॉर्म्स को कनेक्ट करेंगे, अभी वो सारे कार्य बाकी हैं। तो डालीगंज जंक्शन पर जो कार्य चल रहे हैं एक छोटी सी झलक उसकी भी हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पर किस प्रकार से कार्य होगा। और रेक्स भी यहाँ पर देखिए जो कुछ डिब्बे हैं आकर के खड़े हुए हैं। शेल्टर भी अभी तैयार किया जाना बाकी है, उसमें भी अभी छत लगनी बाकी है।
ये आप देख सकते हैं बैलास्ट रेगुलेटिंग मशीन भी यहाँ पर आई हुई है, जो कार्य कर रही है डालीगंज जंक्शन पर और बैलास्ट को ये इकट्ठा करती लूप लाइन पर ये कार्य कर रही है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लूप लाइन पर किस प्रकार से बैलास्ट को इकट्ठा किया जा रहा है। एक तरफ मशीन कार्य कर रही है और यहाँ पर देखिए एक मास्ट आपको दिख रहा होगा लगाने के लिए यहाँ पर फाउंडेशन और तैयार की जा रही है। बाकी जगह तो और काम नहीं हो रहा, लेकिन रेल इलेक्ट्रिफिकेशन से संबंधित एक मेरे ख्याल से मास्ट यहाँ पर और आएगा, तो या हो सकता है कोई मास्ट शिफ्ट किया जाए पीछे की तरफ, तो उसके लिए एक यहाँ पर फाउंडेशन खोद करके एक मास्ट को डालने के लिए पक्की फाउंडेशन यहाँ पर आप देख सकते हैं, उसका सांचा आपको दिख रहा होगा। तो ये एक तैयार की जा रही है डालीगंज जंक्शन पर। छुटपुट कार्य चल रहे हैं। फिलहाल स्टाफ क्वार्टर्स जो बन रहे हैं उन पर मुख्य ध्यान है, अभी उसका काम चल रहा है और उसके बाद उम्मीद है कि जो पैदल पुल है उसका फिर से कार्य शुरू होगा। एक रेक खड़ा हुआ है यहाँ पर, पूजा स्पेशल दरभंगा वाला। इसके ठीक पीछे आपको जो ऊंची ऊंची बिल्डिंग दिख रही है, ये स्टाफ क्वार्टर्स रेलवे के यहाँ पर बन रहे हैं, जिनका निर्माण कार्य फिलहाल चल रहा है। और अभी देखिए प्लेटफॉर्म नंबर दो और तीन जो ये है, यहाँ पर पैदल पुल का अभी कोई कार्य नहीं हुआ है, जिसके बगल में फिर ये डबल डेकर के आपको दिख रहे होंगे कोचेस खड़े हुए हैं। तो ये था एक छोटा सा अपडेट डालीगंज जंक्शन से।